हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरे channel food moments at home में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे उत्तराखंड का एकदम विलेज फूड kandali का साग। इसे आप बिच्छू बूटी भी कहते हैं कहीं कहीं एरिया में। को लेके आने के बाद इसको क्या करेंगे, सबसे पहले हम आग में इस तरह से इसको स्टीम करेंगे, यानी इस पे ऊपर कांटे होते हैं, उस कांटों को हम ख़त्म करेंगे। तो इस तरीके का ये होता है। इसको लाना ही सबसे बड़ा मुश्किल काम होता है। इसको लाने के लिए सबसे पहले हमें एक हथियार चाहिए होती है, यानी एक दराती चाहिए, हमें चिमटा भी चाहिए, क्योंकि इसे हम डायरेक्ट छू नहीं सकते हैं। इसके जो कांटे होते हैं पूरे पत्ते के ऊपर नीचे और साइड सब जगह इसके कांटे होते हैं, तो बहुत बारीक होते हैं, लेकिन ये डायरेक्ट अगर हाथ पे लग जाएगा तो स्किन पे ही चुभ जाते हैं, तो उससे बहुत दो तीन दिन तक हमें जलन होती है। तो उसके बाद हमने इसको काट के लाना है, बिल्कुल जो नाजुक नाजुक पत्तियाँ होती हैं ना ऊपर के डंठल, वो वाले हमने इसको काट के लेके आना है। तो ये देखिए इस तरह के हमने इसको उबाल दिया है। उबालने के बाद इसके कांटे बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद इसको हम पीसेंगे। आप चाहें तो इसको यहाँ पे साग की तरह बना सकते हैं, यहीं पे इसको मैश कर सकते हैं। तो हम तो यहाँ पे सिलबट्टे पे इसको पीसेंगे। इसको बनाने के कई तरीके होते हैं और ये इतना पौष्टिक होता है ना, इसको लाना जितना कठिन है उतना ही ये पौष्टिक होते हैं। कहते हैं कि एक महीने तक आपने इसको लगातार खा लिया तो आप रोग मुक्त हो जाएंगे। और ये खाने में इतना स्वादिष्ट होता है। उत्तराखंड में कई जगह पे इसे कई तरह से बनाया जाता है। इसमें आप दाल चावल मिक्स करके भी इसको बॉईल करके बना सकते हैं, टेस्टी करके। तो हम तो यहाँ पे पीस के बनाएंगे इसको, चावल के साथ अलग से हम इसको बनाएंगे, यानी कि kandali का साग हम इसको बनाएंगे। तो इसको बारीक पीस लेना है और उसके बाद देखिए उत्तराखंड में kandali का त्यौहार भी मनाए जाते हैं, बारह साल में एक बार आता है। और ये स्पेशली उत्तराखंड के पिथौरागढ़ के जो सिटी है वहाँ पे मनाए जाते हैं। स्पेशली रुंग जनजाति के इस त्यौहार को मनाते हैं। कहते हैं जब बॉर्डर पे यानी काली नदी के पास लड़ाई हो रही थी तो लड़ने के लिए वो बिच्छू घास यानी बिच्छू बूटी kandali का जो होता है ना, उसकी वजह से वो पार नहीं कर पा रहे, मतलब ऐसा सुना है मैंने। तो इससे बहुत सेफ्टी हुई है। तो ये देखिए, और हमने इस kandali को पीस लिया है। इसको बनाने का तरीका भी बहुत इजी है, बिल्कुल हम इसको विलेज टाइप के बनाएंगे। इसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट हम बिल्कुल नहीं डालेंगे, मसाले भी नहीं डालेंगे। ये जितना सादा बना रहता है उतना ही टेस्टी, और ये हेल्थ के लिए किसी भी तरह से इसको बना सकते हैं, उतना ही फ़ायदा ये हमारे लिए होता है। किसी भी तरह से आप इसको बना के खा सकते हैं। आप डायरेक्ट चावल इसमें डाल दीजिए, दाल भी कई प्रकार की जो बड़ी बड़ी दालें होती हैं वो डाल के और इस kandali के साग को भी डाल के मिक्स करके आप बना सकते हैं खिचड़ी की तरह, या फिर आप इसे डायरेक्ट साग की तरह मैश करके बना सकते हैं, या फिर ये वाला मेथड जो मैं अभी बना रही हूँ।
इस kandali या बिच्छू बूटी पर साइंटिस्ट भी रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद और आगे चलकर ये बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। और इसमें हम थोड़े थोड़े इंग्रेडिएंट यानी गरम मसाला थोड़ा सा डाल देंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये हमने दाल मिक्स बॉईल किया है, यानी उड़द की दाल हमने उबाल के रखी हुई है। तो सबसे पहले हम इसको पका लेंगे कुछ मसाले के साथ। तो ये देखिए, इसको पकने के बाद हम जो साग हमने बनाया था ना, पीसा था, वो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। आप यहाँ पे और भी दाल डाल सकते हैं, जैसे लोबिया है, राजमा, मतलब मोटी मोटी जो दालें होती हैं ना, वो वाले यहाँ पे डाल सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा रहता है ये। और हमारी जो दाल है, दाल और साग है मिक्स हो गया अच्छे से। और जब हम इसको पकाएंगे ना, तो हमने यहाँ पे क्या करना, हमेशा गर्म पानी का ही इस्तेमाल करना है। गर्म पानी ही इसमें यूज़ करें। वैसे तो ये पहाड़ी एरिया में ही मिलता है, अगर आप लाना चाहते हैं, बनाना सकते हैं, बनाना चाहते हैं तो ऐसे इसको बना सकते हैं, बहुत अच्छा रहता है। या फिर आपको ये टूरिस्ट एरिया, पहाड़ी में टूरिस्ट एरिया होता है, वहाँ पे आपको ये खाने को मिल सकता है। और इसको कुछ देर तक हम ढक के रखेंगे, उसके बाद यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक को भी मिक्स होने देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। तो नमक यहाँ पे हम टेस्ट के अनुसार डालेंगे। और ये मतलब संक्रांति के दिन भी आप इसे बना सकते हैं। इसकी खिचड़ी इस तरह से बनाई जाए ना तो बहुत अच्छी लगती है। तो आप इसे ज़रूर जब पहाड़ी एरिया में जाएं और कहीं पे आपको ये खाने को मिले तो आप इसका टेस्ट ज़रूर करें, क्योंकि आपको बहुत अच्छा लगेगा और ये हेल्थ के लिए सबसे बड़ा बेनिफिट्स होता है। तो ये देखिए हमारी जो साग है बनके तैयार हो गई। हमने इसकी जो एक्स्ट्रा दाल है वो भी डाल दी और जो हमने पानी गर्म किया था वो वो भी यहाँ पे ऐड कर दिया। तो पानी हमने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा किया क्योंकि ये चावल के साथ खाना है। अगर आप चपाती के साथ खाएंगे इसे तो थोड़ा सा इसमें ग्रेवी कम कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना ईजिली ये साग हमारा बनके तैयार हो गया है। इतना टेस्टी और हेल्दी और स्पेशली ये सर्दी के टाइम खाए जाने वाली recipe है। तो आप इसे सर्दी के टाइम ज़रूर खाएँ। तो ये देखिए हमारा साग बिल्कुल बनके तैयार हो गया। तो इस खाने को मैंने बिल्कुल गांव में ही बनाया है। एक्चुअली हम गांव में गए थे होम टाउन में, तो हमने ये ही बना के खाया। हमें तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हम बचपन में भी खाते थे, तो हमें वही दिन याद आ गए इसे खा के। तो हमने कहा इसे ज़रूर बनाएंगे, ज़रूर से खाएंगे। इवन बच्चों को भी खिलाया, बहुत मज़ा आया। साग ये बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। गैस को कर देते बंद। इसे चूल्हे पे भी बनाया जाता है। तो ये देखिए, ये थी हमारी kandali के साग और चावल। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और फिर मिलूंगी नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।